हलो गाइस, वेलकम तो माई चैनल, बी आर ए एजुकेशन सेंटर, मैं इंजिनियर विर्जेस भारती, आपको एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल में स्वागत करते हैं गाइस, तो हम पढ़ेंगे, आज पॉल्टी में पढ़ेंगे, दोस्तों, पॉल्टी में क्या पढ़ भाग एक में क्या है गाइस, भाग एक में है भारत, प्लस राज, प्लस यूटी, केंदर साशित प्रदेश, केंदर साशित, केंदर साशित, प्रदेश की बारे में पढ़ेंगे गाइस, ठीक है, अगर इसकी मैं आर्टिकल की बात करूँ, देखिए, भाग एक में हम पढ़ेंगे, इंडिया, इस्टेट, एंड यूटी के बारे में, ठीक है, और ये अगर मैं आर्टिकल की बात करूँ, कि भाग एक में कौन कावन आर्टिकर रखा है तो 1 से 4 तक 1 से 4 आर्टिकर ठीक है गाईस और यह रहा भाग 1 में ठीक है और भाग 2 में पढ़ेंगे भाग 2 में पढ़ेंगे गाईस भाग 2 में नागरिक्ता citizenship नागरिक्टा के बारे में हम परते हैं भाग दो में रखा गया है गाईज ठीक है अगर इसकी मैं आठकिल की बात करूँ आठकिल की भाग दो में कौन कौन से आठकिल आता है तो यह आठकिल 5, 6, 11 तक ठीक है गाईज यह भाग 2 में नाग रिक्ता रखा ग़ए गई और यह किस मतलब काहँ आठिकल के बीच में आता है तो यह और पढ़ेंगे भाग 3 भाग 3 में क्या है तो आईए देखते हैं देखिए भाग 3 में बात करेंगे गई तो यह मूल अधिकार ठीक है मूल अधिकार भाब तीन में क्या रखा गया है मूल अधिकार फंडमेंटल राइट ठीक है और इसकी में आइटकिल की बात करूँ तो आइटकिल 12 से 36 तक ये फंडमेंटल राइट में आइटकिल की बात करूँ तो आइटकिल 12 से 36 तक ये आट की लए fundamental right का और यह किस part में रखा गया है तो part 3 में ठीक है गाइस तो आईए देखते हैं part 4 में क्या है part 4 में हम पढ़ेंगे देखिए part 4 में क्या रखा गया है dpsp dpsp राज के नीती निर्दे सकता तो ठीक है राज के नीती निर्दे सकता तो यह भाग चार में रखा गया है तो यह आटकिल 36 से 15 तक ठीक है यह आटकिल 36 से 15 तक राज के नीती निर्दे सकता तो है ठीक है यह गलत लिग गया था जो fundamental right है तो यह आटकिल 12 से 35 तक है ठीक है यह 36 नहीं 35 ठीक है fundamental right जो है आटकिल 12 से 35 तक है और DPSP जो है इसका आटकिल 36 से 50 तक है ठीक है यह 50 तक है तो आईए देखते हैं निष्ट आईए गाईस देखते हैं भाग 4A भाग 4A में क्या है गाईस तो fundamental duties है मौलिक कर्तब यह आटकिल 151 स्वरी आटकिल 151 में रखा गया है ठीक है गाईस मौलिक कर कर्तब को पहले हमारे मौल सम्विधान में मौलिक कर्तब नहीं था इसको जोड़ा गया था है गाईस 42 सम्विधान संसोधन सिक कंस्ट्यूशन अमेंडमेंडमेंट 1976 ठीक है स्वाड सिंख समीती के ताहत इसको 42 सम्विधान संसोधन के ताहत 1976 में जोड़ा गया था fundamental duties को ठी ठीक है इतना आप याद रखेंगे अब हम पढ़ेंगे भाग 5 में क्या है ये संग के बारे में ठीक है एजी का मतलब टाद्रोंट जज एटीशी ठीक है ये भाग 5 में बाथ करें तो इसको संग एजी एटार्दी उनधी जन्र जज्ज की बारे हैं ठीक है यह इस की बात करता है और यह राज की बारे मीट की बारे में भागछे में क्षे है신 की बारे में फारे है ठीक है गाईस इसना आप याद रखेंगे भाग 6 में यदि पूछे आप तो state के बारे में ठीक है अब भाग 7 में क्या है मिर्शिस सम्मिधान ये आट केल 238 के तायर ठीक है अब जो है present time में ये भाग हट गया है ठीक है आप इतना याद रखेंगे आए देखते हैं next part में क्य क्या रखा गया है बहुतिसांदर तरीकिस देखेंगे भाग 8 में क्या है ये केंद सासित प्रदेश की बात करता है ठीक है केंद सासित यूटी केंद सासित प्रदेश की बात करता है और इसकी आटकिल की बात करें तो आटकिल 249 से 242 की बीच में ये यूटी की बात करेगा 249 से 242 जो आटकिल है ये UT की बात करता है ठीक है गईज और किस भाग में रखा गया है केंसासित परदेश को ठीक है तो ये 8 में भाग 8 में रखा गया है इतना आप याद रखेंगे आए देखते हैं भाग 9 में क्या है देखें भाग 9 में है पंचाहिती राज इसके आटकिल क्या है 243 से 243 ओ तक ठीक है और इसका काउन से सम्मिधान संसोधन के ताथ पंचाहिती राज जोड़ा गया है तो इसको आप लोग याद रखेंगे 73 73 सम्मिधान संसोधन कंस्ट्यूशन अमेंडमेंट 1992 ठीक है गाईस ये सम्मिधान संसोधन करके 73 सम्मिधान संसोधन करके पंचाहिती राज को जोड़ा गया था और इसको लागू कप किया गया गाईस इसको आप याद रखेंगे लागू कप किया गया था तो 24 अप्राइल 24 अप्राइल 1993 एक साल बाद में ठीक है गाईस तो इसको आप याद रखेंगे कि पंचाहिती राज को भाग 9 में रखा गया है और आटकिल क्या है 243 से 243 ओ तक इसका अमेंडमेंट काउन सा है 73 सम्मिधान संसोधन 1992 है गाईस इसको लागू कप किया गया है 24 अप्रेल 1993 को ठीक है गाईस इतना आप भाग 9 के बारे में याद रखेंगे आईए देखें भाग 9 एक क्या है तो भाग 9 एक है नगरपाली कैसे सम्मंदित ठीक है भाग 9 है पंचाहिती राज ठीक है ग्राम पंचाहित से इसका संसोदन आप ये देख लिए है भाग 9 एक याद रखेंगे नगरपाली कैसे है इसका अट्किल क्या है 243 ओ तक इसमें है तो उसकी बाद 243 P से 243 Z G तक ठीक है गाईस और इसका अमेंडमेंट क्या है आप लोग याद रखेंगे इसका अमेंडमेंट है चोहतर चोहतरवे संसोदन भाग 9 में पंचाहिती राज है अब भाग 9 A में क्या है नगरपाली का इसका अट्किल है 243 P से 243 Z G तक ठीक है और इसका अमेंडमेंट है अगर पूछे तो 74 वे संसोदन के ताथ नगरपाली का को जोड़ा गया था ठीक है गाई इतना आप भाग 9 A के बारे में याद रखेंगे ठीक है अब भाग 9 B पढ़ेंगे तो भाग 9 B क्या है साहकारी समीती ठीक है भाग 9 B में क्या है साहकारी समीती ये काउंसा अमेंडमेंडमेंड है यह 97 संसोधन है Constitution Amendment के तहर सहकारी समीति को जोडा गया था ठीक और इसको रखा किस में गया है भाग 9B में तो आईए देखते हैं और पार्ट में क्या है भाग 10 में क्या है तो अनसूचित जाती है और अनसूचित जन जाती के बारे में ठीक है गईज यह इसका आठकिल क्या है आठकिल 244 अनसूचित जाती जन जाती के मतला यह SC-ST ठीक है गईज SC-ST और इसकी आठकिल की बात करें तो आठकिल 244 ठीक है और यह रखा गया भाग 10 में अब आईए भाग देखते हैं भाग 11 में क्या है तो केंदर राज सम्मंद केंदर और राज का जो सम्मंद है वो भाग 11 में रखा गया है और यह काउन से आठकिल में तो आठकिल 245 से 263 तक ठीक है गईज यह भाग 11 की बात हो गई अब आईए भाग 12 में देखते हैं भाग 12 क्या है बित्ति सम्मंद है गाईज बित्ति सम्मंद और इसका आठकिल क्या है 264 से 308 तक ठीक है यह आठकिल है और आएए देखते हैं नेश्ट भाग 13 में क्या है तो भाग 13 में है गाईज राजचेत्र वानिज बेपार ठीक है राजचेत्र वानिज बेपार इसको याद रखेंगे आप अब आक्किल की बात करें तो आक्किल 308 से 320 तक ठीक है लोक सेवा आयोग का आट के लिए यदि आप लोग उस पूचा जाए तो आटकिल 308 से 321 तक ये लोक सेवा आयोग ठीक है और भाग की बात करें तो भाग है 14 ठीक है अब अगला देखिए भाग 15 में क्या है, निर्वाचन आयोग, निर्वाचन आयोग, ठीक, भाग 15 में निर्वाचन आयोग रखा गया है, इसके आर्टिकल की बात करें गाईज, 324 से 329 ठीक है, अगला देखिए, भाग 16 में क्या है गाईज, विशेश उपुण रखा गया है, इसके आर्टिकल की इसकी आठकिल पूछे तो 343 से 300 क्यावन तक ठीक है गाईज अगला देखते हैं भाग 18 में क्या है अपार्ट काल अपार्ट काल की बात करें गाईज तो आठकिल इसका 352 से 360 तक यह अपार्ट काल रखा गया है ठीक है गाईज जो की भाग 18 में है यह बहुत ही important भाग है जो क हर एक्जाम में पूछा जाता है गाईज तो इसको एक बार रिपीट कर लेते हैं देखिए भाग 14 की बात करें तो लोग से वह आयोग रखा गया है इसमें भाग 14 जो है लोग से वह आयोग की बात करता है इसका आठकिल है 308 से 323 तक ठीक है गाईज अब भाग 15 देखते है निर्वाचन आयोग रखा गया है भाग 15 में और इसको आठकिल की बात करें तो आठकिल 324 से 329 तक यह है ठीक है अब भाग 16 की बात करें गाईज तो BCS उपुवन रखा गया है इसमें आठकिल 330 से 342 तक ठीक है गाईज अब भाग 17 में है राजमासा 343 से 350 तक ठीक है अब आईए बाग 18 क्या है अपात काल जोकि आठकिल 352 से 370 तक रखा गया है ठीक है आएज यह देखते हैं अगला भाग में क्या रखा गया है भाग 19 में क्या है गाईज डखिए भाग 19 में है राजपाल और राश्ठ पती का विशेश अधिकार जो है भाग 19 में रखा गया है और इसकी आठकिल की बात करें तो आठकिल 361 से 367 तक है ठीक है गाईज आए देखते हैं भाग 20 में क्या है तो भाग 20 में सम्मिदान संसोदन है गाईज इसकी आठकिल की बात करें तो आठकिल 368 है भाग 20 में सम्मिदान संसोदन और आठकिल क्या है गाईज इसका तो आठकि सिल उपुबंध ठीक है आईस्थाई और संक्रमन सिल उपुबंध है ठीक है और इसकी आटकिल की बात करें तो आटकिल 370 ठीक है आप देखते हैं भाग 22 में क्या है गाईस तो भाग 22 में है हिंदी पार्ट प्राधिक ठीक है प्राधिक हिंदी पार्ट की बात करता है भाग 22 और इसकी आठ्किल की बात करें गाई तो आठ्किल 393 से 395 तक ठीक है गाई तो यह रहा भाग संविदान के जो 22 भाग है हमारा वो पूरा डिटेल मैं बताया हूं गाई आप लोगों को तो अब इसका नोट हम नोट में 60 में लिख ले रहें गाई जो की कपकप संसोधन करके क उसको मैं एक 60 में लिख दे रहा हूं जिससे की पेपर पूचा जाता है गाई जो आपको बहुत असान हो जाएगो उसको मैं लिख दे रहा हूं ठीक है आए देखते हैं तो गाई आए देख लेते हैं भाग साथ में क्या है गाई निर्सिस संविदान जो की अप्रजेंट में ये हट गया है भाग साथ हट गया है ठीक है गाई ये निर्सिस संविदान हट गया है भाग चार में क्या है गाई देखिए भाग चार में फंडमेंटल ब्यूटीज है ठीक है ये कौन से संविदान संसोधन की ताहत जोड़ा गया था ये 42 संविदान संसोधन 1976 के ताहत इसको जोड़ा गया था guys ठीक है पहले हमारे सम्मिधान में मूल अधिकार था मूल कर्तब नहीं था guys तो इसको भाग 4A 42 सम्मिधान सोधन करके 1976 में इसको जोड़ा गया था guys ठीक है अब आईए देखते हैं और 9 में क्या है देखिए इसमें मैं आप लोगों को बताया हूँ कि पंचाहिती राज पंचाहिती राजा guys और ये काउन से सम्मिधान संसोधन के ताहद इसको जोड़ा गया था तो इसको आप लोग याद रखेंगे 73 सम्मिधान संसोधन के ताहद इसको 1992 ठीक है 73 सम्मिधान संसोधन के ताहद भाग 9 को जोड़ा गया है guys जिसका नाम पंचाहिती राज है तीक है इसको आप लोग याद रखेंगे भाग 9 में क्या है guys ये नगरपाल्कय की बारे में बताता है बाग 9A और ये को जिसको आप लोग याद रखेंगे 74 सम्मिधान संसोधन के ताहद इसको जोड़ा गया था भाग 9A जोकि क्या है इसके बारे में नगरपाल्कय की बारे में बताता है ठीक है इसको आप लोग याद रखेंगे भाग 9B क्या है guys देखिए ये साहकारी समीती साहकारी समीती ठीक है गाईज ये कहों से संविधान संसोधन के ताथ जोड़ा गया था तो इसको आप लोग याद रखेंगे 97 संविधान संसोधन के ताथ 97 Constitution Amendment के ताथ इसको जोड़ा गया था गाईज तो ये रहा हमारा संविधान के जो 22 भाग होते हैं कब कब किसको जोड़ा गया था कौन से संविधान में जो पहले नहीं था बाद में जोड़ा गया तो बहुत इसांदार तरीके से में बताया हूं गाईज और यदि गाईज आप लोग हमारे चैनल को सस्क्राइब ना किये हों क्नल खसक्तार से सक्तार प्राभ हमारे णोड़ा अरता कर सक्ष리 ग्रश्टन स्वेवरी कावर को जोड़ीर धभा犬 जड़ा हैं गयाँ झाल झाल